Hello, second standard, subject English grammar, our new lesson, lesson number seventeen की जो है पेज नंबर ट्वेंटी फाइव पे, सिंपल फ्यूचर टेंस। इधर मैंने आपके सामने कुछ एक्शन वर्ड्स लिखे हैं, सम एक्शन वर्ड्स, कुछ एक्शन वर्ड्स, सारे नहीं लिखे, कुछ कुछ लिखे, जैसे कि प्ले खेलना, स्पीक बोलना, कम आना, ईट खाना, फ्लाई उड़ना, इस तरीके के होते हैं ना एक्शन वर्ड। इसको रूट वर्ब भी कहते हैं। क्या कहते हैं? रूट वर्ब। क्या कहते हैं बोलो एक बार, रूट वर्ब। किसको कहते हैं रूट वर्ब? यही एक्शन वर्ब को, ठीक है। एक्शन वर्ब ही रूट वर्ब। अब जैसे कि अगर हमको इस रूट वर्ब इसके सामने अगर मैं ये लगा दूं will, will play, तो ये विल क्या होगा? Will play मतलब मैं खेलूंगी, खेलूंगी, अभी खेल नहीं रही है, खेलूंगी। फिर इधर भी मैं लगा दूं स्पीक, उसके सामने मैं लगा दूं विल, तो will speak बोलूंगी, है ना। फिर इधर क्या आएगा? Will come, तो आऊंगी, मैं आऊंगी। इट, तो will it खाऊंगी, है ना। Will fly उड़ूंगी। अब ये विल क्यों लगता है? जब फ्यूचर टेंस होता है तब विल लगता है इस रूट वर्ब के साथ, इसलिए मैंने इधर ये प्लस का साइन किया। विल लिखेंगे प्लस उसके साथ कोई भी रूट वर्ब, तो वो बन जाएगा हमारा फ्यूचर टेंस। ठीक है, कैसे बनेगा हमारा फ्यूचर टेंस? पहले हम विल लिखेंगे, फिर उसके साथ हम लिखेंगे रूट वर्ब। और रूट वर्ब क्या है? यही जो एक्शन होते हैं वो। उसको और थोड़ा अच्छे से समझे तो ये will plus root verb.
जैसे कि इधर लिखा है they will come tomorrow. They यानी कि वे लोग, टुमोरो यानी कि आने वाला कल, टुमोरो यानी कि आने वाला कल, वे लोग कल आने वाले हैं या फिर वे लोग कल आने वाले हैं, वे लोग कल आएँगे। तो ये क्या हुआ? फ्यूचर की बात, अभी आई नहीं है, आ भी नहीं गए हैं, आने वाले हैं, तो ये हुआ फ्यूचर टेंस। ठीक है, कोई भी हमारा एक्शन होता है या कोई भी जो काम होता है वो फ्यूचर में अगर होने वाला है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं फ्यूचर टेंस। ठीक है, हमारा कोई काम हम थोड़ी देर बाद पूरा करने वाले हैं, है ना, थोड़ी देर बाद में, तो वो फ्यूचर कहलाता है। अब इसके और एग्जाम्पल देखें, our teacher will teach us a new lesson in the next period. अब इधर क्या कह रहे हैं कि नेक्स्ट पीरियड में हमारे टीचर हमको एक नया लेसन सिखाएँगी। क्या कह रहे हैं इधर? नेक्स्ट पीरियड यानी कि अब जो पीरियड चेंज होगा उसमें हमारी टीचर हमको नया लेसन पढ़ाएँगी। तो वो फ्यूचर की बात कर रहे हैं, अभी पढ़ा नहीं रहे हैं। जब पीरियड चेंज होगा तब जो पीरियड आएगा उसमें हमारे टीचर हमको नया लेसन पढ़ाएँगे। जैसे मैं भी अभी आपको बोलूँ कि कल मैं आपको वीडियो भेजूंगी, है ना, कल भेजूंगी, भेजा नहीं है पर कल मैं आपको भेजने वाली हूँ, वो फ्यूचर में होने वाला है यानी कि बाद में होने वाला है, तो इसको कहते हैं फ्यूचर टेंस। फिर तीसरा एग्जाम्पल है we will go to a hill station. तीसरा एग्जाम्पल देखें, we will go to a hill station in the next summer vacation. अब वो कब की बात कर रहे हैं? नेक्स्ट समर वेकेशन जो अब आने वाला है, तब हम हिल स्टेशन जाएंगे, है ना। नेक्स्ट, अभी जो समर वेकेशन है वो नहीं, अभी जो नेक्स्ट समर वेकेशन आएगा तब हम हिल स्टेशन जाएंगे। जो फ्यूचर में एक्शन होने वाला है उसकी बात कर रहे हैं।
तो ये मैं आपको कुछ होमवर्क दे रही हूँ जो आप अपनी रफ नोटबुक में लिखेंगे। ये सारे read, do, sleep, begin, start, इसको हमको क्या करना है, इसके जैसे लिखना है। Will plus root verb. कैसे? आगे विल लिखोगे तो क्या हो जाएगा, will read. तो वैसे इधर क्या होगा, पढ़ूँगी। Will read का क्या होगा, पढ़ूँगी। चाहे वो एक घंटे बाद पढ़ेगी तो फ्यूचर में आएगा। कल पढ़ेगी, आने वाले कल टुमारो रीड करेगी तो I will read tomorrow, मैं कल पढ़ूँगी। वैसे ही will do, इधर will sleep, इधर will begin, इधर will start, will start. Will do यानी कि करूँगी, will sleep यानी कि सो जाऊँगी, will begin शुरुआत करूँगी, will start start करूँगी। अब ये सारे जो है वो क्या है, ये सारे जो है वो रूट वर्ब है। आगे हम क्या लिखेंगे, will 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 सब में क्या करना है वो मैंने आपको बता दिया है। तो आप ये होमवर्क करेंगे रफ नोटबुक में। Okay, thank you students.